डियर व्यूअर्स, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो वो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है WBC count and its importance, यानी white blood cell क्यों अहम है और ये टेस्ट क्यों किया जाता है, तो सब कुछ इसके बारे में जानेंगे। वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना टॉपिक। सबसे पहले बात करते हैं कि जो डब्ल्यू बी सीज़ हैं तो इसे white blood cells भी कहा जाता है और white blood cells को ल्यूकोसाइट्स भी कहा जाता है। White blood cells के हवाले से दो टर्म्स बहुत आमतौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं, जिसे कहा जाता है Leukocytosis और Leucopenia. जब white blood cell की तादाद हमारे खून में ग्यारह हज़ार से ऊपर बढ़ जाती है, इंक्रीज हो जाती है, तो इस हालत को कहते हैं Leukocytosis. और जब white blood cell की तादाद काउंट हमारे खून में चार हज़ार से नीचे आ जाती है तो इस हालत को कहा जाता है Leucopenia. बात करते हैं role of white blood cell पर, यानी इसका फंक्शन क्या है। तो white blood cell हमारे जिस्म के चौकीदार होते हैं, यानी कि ये सेल्स होते हैं हमारे immune system के, और ये हमारे जिस्म की हिफाजत करते हैं उन बीमारियों के ख़िलाफ़ जो ख़ासकर जरासीमों की वजह से होते हैं, जिस तरह से बैक्टीरियल, वायरल, पैरासिटिक और फंगल जो इन्फेक्शन होते हैं, तो ये उनके ख़िलाफ़ मुकाबला करते हैं और हमारी जिस्म की हिफाजत करते हैं। और हमारे जिस्म में जो बाहर से जरासीम आते हैं, बैक्टीरिया, वायरस, पैरासाइट, फंगस, तो उसका भी ये मुकाबला करते हैं ताकि उनको ये जिस्म से ख़त्म कर सकें। बात करते हैं कि white blood cell count का जो टेस्ट किया जाता है तो इसका मकसद क्या होता है। जब white blood cell की तादाद खून में बढ़ती है या जब वो कम होती है तो ये एक निशानदेही करती है हमारे पास कि जिस्म में कोई गड़बड़ ज़रूर मौजूद है, यानी शायद जिस्म में कोई इन्फेक्शन है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, या हमारे जिस्म का जो immune system है तो वो कमज़ोर पड़ गया है, या फिर खून की कोई ख़राबी है। तो ऐसे कंडीशंस में जो white blood cell है तो इसका काउंट खून में या बढ़ जाता है या कम हो जाता है। कुछ मरीज़ों में जब कैंसर का इलाज शुरू हो जाता है, जिसे कीमोथेरेपी या रेडिएशंस की मदद से वो इलाज किया जाता है, तो डॉक्टर को इस टेस्ट की मदद से, जो कि white blood cell count का टेस्ट है, तो इसकी मदद से बहुत आसानी से पता चल जाता है कि जो रेडिएशन, जो शुआएँ दी जा रही हैं मरीज़ को, या जो कीमोथेरेपी दी जा रही है, जो मेडिसिन दी जा रही हैं कैंसर के मरीज़ को, तो उसका असर हो रहा है या नहीं हो रहा। तो अगर सेल काउंट ज़्यादा होंगे तो ये कम होंगे, अगर सेल काउंट कम होगा तो ये ज़्यादा हो जाएंगे, नॉर्मल हो जाएंगे। तो इसकी वजह से जो कैंसर के डॉक्टर्स होते हैं तो उसको बहुत ज़्यादा आसानी होती है कैंसर की ट्रीटमेंट को समझने में। बात करते हैं नॉर्मल रेंज पर कि white blood cell की नॉर्मल रेंज क्या है। तो शुरू करेंगे हम नौज़ायदा बच्चों से, न्यूबॉर्न बच्चों से जो ताज़ा पैदा हुए होते हैं, माँ का दूध पी रहे होते हैं, तो उनमें नॉर्मल रेंज होता है नौ हज़ार से लेकर तीस हज़ार तक।
वो बच्चे जिनकी उम्रें दो साल तक होती हैं तो उनमें जो नॉर्मल रेंज होती है वो होती है छः हज़ार दो सौ से लेकर सत्रह हज़ार तक। और वो बच्चे जिनकी उम्रें तीन साल से बढ़ जाती हैं और जो बड़े होते हैं, एडल्ट्स होते हैं, जवान होते हैं, तो उनमें नॉर्मल रेंज होती है चार हज़ार से लेकर ग्यारह हज़ार तक। बात करते हैं कि WBC count का पता कैसे लगाया जाता है, खून कैसे लिया जाता है, किस ट्यूब में लिया जाता है। तो तीन से पाँच एम एल खून का नमूना लिया जाता है ई डी टी ए ट्यूब में और फिर इसका टेस्ट लगाया जाता है मैनुअली न्यू बार चैम्बर पर या ऑटोमेटेड सेल काउंटर, कोई भी सीबीसी वाला एनालाइज़र हो उससे भी हम WBC count का पता लगा सकते हैं। बात करते हैं कि Leucopenia की वजूहात क्या हैं। जब white blood cell का जो तादाद है, जो काउंट है, वो चार हज़ार से नीचे आ जाता है तो इसकी क्या वजह होती हैं? तो इसकी वजह में जो वजह शामिल है वो है severe infection, liver disease, spleen की बीमारियां हो या अगर बोन मैरो में कोई ख़राबी हो, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स हो, ह्यूमन इम्यूनो वायरस यानी एच आई वी का इन्फेक्शन अगर हुआ हो, लूपस इन्फेक्शन अगर हो, किसी मरीज़ की शुआओं की मदद से इलाज जारी हो, या अगर कोई मरीज़ काफ़ी वक्त से, बहुत वक्त से एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल कर रहा हो, और लिम्फोमा में यानी कि जब लिम्फोसाइट्स का कैंसर होता है तो उसमें भी white blood cell का जो काउंट होता है, जो तादाद होती है, वो चार हज़ार से नीचे आ जाती है। बात करते हैं कि Leukocytosis की क्या वजूहात हैं। जब WBC count ग्यारह हज़ार से बढ़ जाता है और इसे Leukocytosis कहा जाता है तो इसकी वजहों में जो वजह शामिल हैं वो है इन्फेक्शंस, जिसमें बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन शामिल हैं। स्मोकिंग की वजह से कोई जल जाए, सर्जरी की वजह से भी Leukocytosis होता है। ट्यूबरक्लोसिस, ल्यूकीमिया या अगर बोन मेरो में ट्यूमर हो तो इसकी वजह से भी Leukocytosis होता है। स्ट्रेस, बाउल डिजीज़ या फिर रूमेटाइड आर्थराइटिस हो तो इसकी वजह से भी Leukocytosis होता है। Allergies, asthma, tissue damage, pregnancies या फिर अगर कॉर्टिकोस्टेरॉइड इस्तेमाल की जाए तो इनकी वजह से भी जो Leukocytosis है वो होता है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।